आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, आज के क्वेश्चन में बोला गया है name and explain the process that occur in distal convoluted tube during formation of urine. तो अगर हम बात करेंगे तो वो कौन सी प्रोसेस होती है, तो वो प्रोसेस होती है ट्यूबुलर सिक्रीशन की प्रोसेस। बेसिकली जो जनरली टेक प्लेस होती है किसके अंदर, डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब के अंदर, ठीक है, या फिर ट्यूब्यूल के अंदर। और ये कब होती है, हम कह सकते हैं ये प्रोसेस होती है ड्यूरिंग यूरिन फॉर्मेशन, या फिर हम कह सकते हैं जब यूरिन फॉर्म्ड होता है उस टाइम पर। इस स्टेप के अंदर क्या होता है दोस्तों, बेसिकली जो अनवांटेड आयंस होते हैं, हम कह सकते हैं जो वेस्ट आयंस होते हैं, या फिर जो वेस्ट यूरिया होता है, या फिर जो वेस्ट हम कह सकते हैं अमोनिया होता है, वो क्या होते हैं, वो पास्ड हो जाते हैं। कहाँ से पास्ड होते हैं, वो ब्लड वेसल से पास होके कहाँ में चले जाते हैं, वो अगर हम देखें तो रीनल ट्यूब्यूल के अंदर चले जाते हैं। देन अगर हम बात करें उसके बाद क्या होता है, उसके बाद जो यूरिन होता है वो फॉर्म्ड हो जाता है और उसके हम कह सकते हैं डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल के थ्रू, और वो कहाँ पर पहुँच जाता है, कलेक्टिंग डक्ट पे पहुँच जाता है। कलेक्टिंग डक्ट पे पहुँचने के बाद अगर हम बात करें तो एक रीजन होता है रीनल पेल्विस, जो कि इनर मोस्ट रीजन होता है हम देखें किडनी के अंदर, वो इस यूरिन को क्या करता है, रिसीव करता है। और रिसीव करने के बाद हम कह सकते हैं ये यूरिन किसके अंदर एंटर करता है, यूरिनरी ब्लैडर के अंदर एंटर करता है थ्रू यूरेटर, और टेम्पररी वहाँ पर स्टोर रहता है जब तक वो यूरिन बाहर सिक्रेट नहीं होता।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।